नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉन्चर पर। मैं हूं ashok wankhede, लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम द डायरेक्ट हिट। आज थोड़ी देर बाद सर्वोच्च न्यायालय में चुनाव आयोग को लेके खासकर मतदान के बाद जो आंकड़े प्रकाशित होते हैं उसको लेकर जो एफिडेविट दिया था उस पे बहस होगी। क्या यदि सर्वोच्च न्यायालय को लगा कि इसमें गड़बड़ी हो रही है, चुनाव आयोग निष्पक्ष काम करने के बजाय किसी एक राजनीतिक दल का पिट्ठू बन के काम कर रहा है, तो क्या सर्वोच्च न्यायालय संविधान और लोकतंत्र की रक्षा करने के लिए लोकसभा के चुनाव कैंसिल करेंगे या पहले दो चरणों के चुनाव फिर से करवाएंगे? सबकी नज़र इस तरफ लगी हुई है। दरअसल जब डिजिटल इंडिया नहीं था, इतने कम्युनिकेशन के साधन नहीं थे, एसटीडी भी लगाने के लिए पोस्ट ऑफिस जाना पड़ता था, टेलेक्स हुआ करते थे, फैक्स भी बाद में आया, तभी भी चुनाव बैलेट पेपर से होते थे, चुनाव गिनती में बहुत समय लगता था। और जब चुनाव के नतीजे तीन-तीन दिन में आते थे तो चीज़ समझ में आती थी। लेकिन मतदान होने के बाद तो पूरे देश से एक या दो दिन के अंदर चुनाव आयोग तब भी ये तो आंकड़े जारी करता था कि देश में मतदान कितना प्रतिशत हुआ है और कितने लो-, लोगों ने मत डाला है। बाद में वेबसाइट्स आ गए, डोमेन खुल गए, डिजिटल इंडिया हो गया। अब तो 12 बजे तक कितना चुनाव में कितना प्रतिशत मत गिरा, उसके बाद कितना फिर मतदान हुआ, 5 बजे एग्जैक्ट 5 बजते से ही कितना मतदान पूरे देश में प्रतिशत हुआ ये समझ में आता है। और 5 बजे जब मतदान की प्रक्रिया, प्रक्रिया बंद होती है तो जो अंतिम व्यक्ति होता है लाइन में लगा हुआ उसको टोकन दिया जाता है, वो जब मतदान करता है तो पूरा मतदान संपन्न माना जाता है। 5 बजे के बाद दरवाजे बंद होते हैं ताकि कोई बाहर का आदमी फिर नहीं आए। और जब पूरा मतदान समाप्त होता है उसके बाद फॉर्म सी एक होता है, उस फॉर्म सी पे ये बताया लिखा जाता है कि इस बूथ पर इतने लोगों ने मत डाला।
ये बूथ पे इतने लोगों को मत डालना था, लेकिन इतने लोगों ने मत डाला और वो फॉर्म सी जो एजेंट्स होते हैं अलग-अलग राजनीतिक दलों के वहाँ अंदर बैठे हुए हैं, उनके भी हस्ताक्षर होते हैं, पीठासीन अधिकारी के भी हस्ताक्षर होते हैं। एक कॉपी उस अधिकारी को दी जाती है, बाकी जो कॉपी पीठासीन अधिकारी के पास होती है या जो बूथ अधिकारी के पास होती है वो उन मशीनों के साथ स्ट्रांग रूम में सेफ चली जाती है। और जब वो मशीनें खुलती है और मशीनों पे जब मतदान गिना जाता है तो उसको मिलान उस फॉर्म सेवनटीन सी से होता है, जिस पे ये पता होता है कि कितना मतदान हुआ है। अब जब ये सारी फॉर्मेलिटी पब्लिक डोमेन में है तो फिर इसे उसी दिन तुरंत अपने वेबसाइट पे लोड क्यों नहीं करते? ये मामला दरअसल क्यों चुनाव आयोग के ऊपर उंगली उठने लगी? क्योंकि जब फेज़ वन के पहले फेज़ के मतदान हुआ, उसके बाद एक प्रोविजनल फिगर पाँच बजे आया, उसके बाद सात बजे एक फिगर आया, रात को बारह बजे एक प्रोविजनल फिगर आया, और उसके बारह दिन बाद चुनाव आयोग ने आधिकारिक रूप से कितना मतदान हुआ ये बताया। ये बारह दिन का समय क्यों लगा, ये चुनाव आयोग को बताना है। और इस बारह दिन में जो रात को बारह बजे तक या सात बजे तक जो आंकड़ा दिया था चुनाव आयोग ने, उसमें और बारह दिन के जो रिलीज किए हुए आंकड़े हैं उसमें करीब करीब एक करोड़ सात लाख मतों का डिफरेंस था। तो ये बारह दिन क्यों लिए गए और एक करोड़ सात लाख मतों का डिफरेंस यदि देखा जाए तो फिर क्या हम ये माने कि हर बूथ पे पच्चीस पच्चीस हजार मतों का हेरफेर हुआ है? इसके पहले इतना गैप कभी नहीं होता। महाराष्ट्र का एक चंद्रपुर कॉन्स्टिट्यूंसी है, वहाँ जो प्रोविजनल डाटा जो आया मत प्रतिशत का और जो फाइनल आया बारह दिनों के बाद, उसमें दस प्रतिशत का गैप है। दस प्रतिशत बहुत बड़ा आंकड़ा होता है। इतना बड़ा गैप क्यों? और जब इस पे बवाल हुआ तो उसके बाद में, क्योंकि पहला चरण और दूसरा चरण उन्होंने बारह दिनों के बाद, पहले चरण के बारह दिनों के बाद दिया, जो दूसरे चरण के पाँच दिन बाद था, और उसके बाद में दो दो तीन तीन दिन बाद डाटा रिलीज होता गया। ये इसको इतना समय क्यों लगता है और डाटा में इतना वेरिएशन क्यों आता है? इसी पे सारा लोगों का खेल है, कहीं इसमें तो कोई घालमेल नहीं। और इसीलिए जब चुनाव आयोग को कई राजनीतिक दलों के लोगों ने पत्र लिखे तो चुनाव आयोग ने उसका मजाक उड़ाया।
फिर सर्वोच्च न्यायालय में जो लोगों ने गुहार लगाई तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ने बाकायदा नोटिस देते हुए कहा कि आप हमको एफिडेविट जमा कीजिएगा और बताइए ये डिले क्यों हो रहा है और आप ये क्यों नहीं अपलोड कर रहे फॉर्म 17। ये फॉर्म 17 अपलोड करने में प्रॉब्लम क्या है? तो एफिडेविट जो आया सर्वोच्च न्यायालय में चुनाव आयोग से, वो बहुत ही हास्यास्पद था। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई कानूनी प्रावधान नहीं है और ये फॉर्म 17 सी यदि हम अपलोड करते तो उसमें कई बार पोस्टल बैलेट का जिक्र नहीं होता। जब फाइनल टैली आएगा तो लोगों में भ्रम फैलेगा, अविश्वास फैलेगा। अविश्वास फैला है इसलिए तो सर्वोच्च न्यायालय गए। आपको फाइनल परसेंटेज बताने में 12 दिन क्यों लगे, और जब मत प्रतिशत आप बता सकते हैं तो फिर मतों का आंकड़ा देने में क्या प्रॉब्लम है? यहां फंसा चुनाव आयोग। कपिल सिब्बल ने भी आज, कई बड़े-बड़े वकीलों ने आज, कपिल सिब्बल जो बहुत बड़े नामी वकील है, राज्यसभा के मेंबर है, कपिल सिब्बल अभी सर्वोच्च न्यायालय के बार एसोसिएशन के अभी-अभी चुनाव जीते हुए अध्यक्ष है, उन्होंने कहा कि इसमें कौन सा, कौन सा रॉकेट साइंस है। तो दो चीज़ों पे चुनाव आयोग का एफिडेविट अभी भी क्लियरिटी नहीं देता कि आपको पहले फेज के चुनाव के कंपटीशन में वो आंकड़ा फाइनल रिलीज करने में 12 दिन कैसे लगे और 1 करोड़ 7 लाख मतदाता कैसा बढ़ गया। यदि अभी हम जो पिछला फेज गया, क्योंकि कल तो अभी छठे फेज का, अ, चुनाव होना है, जो पिछला 20 मई को जो फेज गया, पांचवा फेज, उसमें महाराष्ट्र में 13 सीटें थी। 7 बजे जो आंकड़ा चुनाव आयोग का आया वो अड़तालीस दशमलव अट्ठासी प्रतिशत का है। 12 बजे वो बढ़ के चौपन प्रतिशत तैंतीस का आया, ये तो समझ में आता है। लेकिन फिर 22 मई को जो 2 दिन बाद आंकड़ा आया वो छप्पन दशमलव उन्नबे प्रतिशत का है। उत्तर प्रदेश में 14 सीटें थी, सत्तावन दशमलव चौपन है, फिर सत्तावन दशमलव, अ, अट्ठावन दशमलव समझ लीजिए 12 बजे तक आ गया और ब-, ब-, 2 दिन बाद अट्ठाईस दशमलव अट्ठावन, अ, दशमलव शून्य दो ये आता है। झारखंड में 3 सीटें थी, 63% 7 बजे, तिरसठ दशमलव नौ प्रतिशत मतलब चौंसठ के आसपास 12 बजे, और फिर तिरसठ दश-, दशमलव शून्य नौ यानी 33.1 कर सकते हो, उसके बाद वो thirty three, sixty three point twenty one हो गया। ओडिशा में तो कुछ चीज़ें गड़बड़ लग रही है। ओडिशा में 7 बजे का मत प्रतिशत साठ दशमलव, हालांकि वहाँ पे पाँचों सीटें थी, साठ दशमलव बहत्तर प्रतिशत है, लेकिन 12 बजे रात को वो 9% बढ़ता है, उनहत्तर प्रतिशत दशमलव चौंतीस प्रतिशत और 22 मई को वो फिर तिहत्तर दशमलव पचास प्रतिशत होता है। मतलब यदि सात बजे का आंकड़ा मैं समझूँ साठ दशमलव बहत्तर का है तो वो तिहत्तर मतलब दस प्रतिशत का यहाँ गैप है। बिहार में पाँच सीटें थी, बावन दशमलव पचपन सात बजे, चौपन दशमलव पचासी बारह बजे रात को, और फिर बाईस तारीख को छप्पन दशमलव बहत्तर प्रतिशत, यहाँ भी चार प्रतिशत का गैप। वेस्ट बंगाल में तिहत्तर प्रतिशत सात बजे, चौहत्तर दशमलव अड़सठ प्रतिशत बारह बजे, और फिर बाईस मई को अठहत्तर प्रतिशत, मतलब पाँच प्रतिशत की बढ़ोतरी। ये तो पांच फेज का, लेकिन पहले फेज में तो ये बढ़ोतरी भयावह है। क्या चुनाव आयोग इस चीज़ को छुपाना क्यों चाहता है? फॉर्म सेवनटीन सी लोड करने में क्या तकलीफ है? कंफ्यूजन किस बात का है? क्योंकि सभी को मालूम है पोस्टल बैलेट बाद में ये चुनाव आते हैं, ये तो चुनाव बूथ में जो चुनाव हुआ उसका है। और चुनाव आयोग कंफ्यूजन की बात करते हैं तो चुनाव आयोग ने इतने अभी तक दो हज़ार चौबीस के चुनाव में कांड कर दिए हैं, तो वैसे ही जनता कंफ्यूज है कि चुनाव आयोग, ये चुनाव आयोग निष्पक्षता से काम कर रहा है या भारतीय जनता पार्टी का चुनावी प्रकोष्ठ के हिसाब से काम कर रहा है। कई ऐसे उदाहरण दिए जा सकते हैं कि जहां चुनाव आयोग अपनी नैतिक जो जिम्मेदारी है वो निर्वाह करने में बुरी तरह से फेल हुआ, नाकाम हुआ, ये दिखाई देता है। यह चुनाव आयोग जब नोटिस भी इशू करता है तो उस नोटिस का टोन हर अलग राजनीतिक दलों के लिए अलग महसूस होता है, और जब रिप्लाई आता है तो विपक्ष यदि रिप्लाई देता है तो चुनाव आयोग उससे खुश नहीं होता, और कुछ भी रिप्लाई जिसका सर पैर नहीं है यदि सत्ता पक्ष देता है तो चुनाव आयोग उसे हंसते हुए स्वीकार करता है। चुनाव आयोग राजनीतिक दलों ने या जनता ने, मतदाताओं ने उठाए हुए संदेह को शेर शायरी सुना के हंसी के पात्र उनको बनाता है। लेकिन चुनाव करवाना ये कोई खेल नहीं। पूरा विश्व भारत के चुनाव आयोग की तारीफ करता था। कई देशों में चुनाव आयोग को बुलाया जाता था कि हमारे यहाँ चुनाव संपन्न करने हैं, आप और क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। लेकिन हाल ही में जब चुनाव आयोग की नियुक्तियां सारी सरकार करने लगी, तब से चुनाव आयोग हास्यास्पद हो गया। तो क्या इन तमाम बातों का कॉग्निजेंस लेते हुए, खासकर इस एफिडेविट में इसका जिक्र नहीं कि परसेंटेज कैसा बढ़ा और बारह दिन कैसे लगे, यदि सर्वोच्च न्यायालय ने इस पे कुछ ध्यान दिया और सर्वोच्च न्यायालय ने यदि लोकतंत्र और चुनाव आयोग की साख भी बचाने का प्रयास किया, तो फिर संविधान का कस्टोडियन होते हुए यदि उन्होंने कम से कम पहले दो फेजेस का भी रीपोलिंग दिया तो आश्चर्य नहीं होगा।
चुनाव आयोग अपने दिए हुए एफिडेविट से ही खुद को हिट करता हुआ नजर आता है, क्योंकि सभी बड़े-बड़े वकीलों ने उस एफिडेविट की धज्जियां उड़ाई। अब आज क्या होता है सर्वोच्च न्यायालय में, सबकी आंखें लगी हैं, हम भी लगातार उसके तरफ देख रहे हैं। जैसे भी कोई डेवलपमेंट होगी, न्यूज़ लॉन्चर तुरंत आपके सामने विश्लेषण के साथ खबर को पेश करेगा। आज इतना ही, फिर मिलेंगे कल किसी विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, देखते रहिएगा न्यूज़ लॉन्चर।